Hi student, I am Durgesh Kumar. आज आप लोग का बेसिक एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी के बारे में बताने जा रहे हैं, ठीक है। तो बहुत अच्छे से बेसिक है, ये शॉर्ट फॉर्म में है, ज़्यादा लंबा नहीं है। तो देखिए यहाँ पे क्या पढ़ना है, जैसे एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी है क्या ये। तो एनाटॉमी, एनाटॉमी मीन्स होता क्या है, तो anatomy is science that deals with the structure of the body, है ना, and the relationship of various part of each other, a knowledge of this structure. ये, ये जो एनाटॉमी जो है से साइंस ही है, क्या है, साइंस में अध्ययन किया जाता है, ठीक है। और इसको शरीर के संरचना के बारे में जानना है और विभिन्न अंगों के, अंगों के एक दूसरे के से संबंधित है और कार्यों के बारे में इसमें समझना है और संरचनाओं का ज्ञान का आवश्यकता है, है ना। तो आप समझ गए क्या है एनाटॉमी। एक साइंस में पढ़ना है, जो बॉडी का स्ट्रक्चर है उसके बारे में संबंधित में जाना है, विभिन्न अंगों के फंक्शन के बारे में जानना है, काम के बारे में जानना है, है ना। तो देखिए जैसे मैं यहाँ एग्जांपल में है आपको साइटोलॉजी, साइटोलॉजी, साइटोलॉजी मीन्स होता है कि सेल के बारे में अध्ययन करना है। क्या के बारे में? सेल के बारे में। हम लोग को क्या बॉडी क्या से बना है? सेल से, यानी सेल के बारे में कैसे वर्क करता है, क्या करता है, सारा चीज़। और हिस्टोलॉजी यानी study of tissue, tissue, tissue भी हम लोग का अंग है। तो देखिए ये सब सारे जो है से आ, पढ़ना है इसमें। ऑस्टोलॉजी है जो बोन हड्डी के बारे में पढ़ना है, मायोलॉजी है यानी मस्कुलर के बारे में पढ़ना है, आर्थोलॉजी है जॉइंट के बारे में, मतलब जहाँ जहाँ जॉइंट के बारे में। देखिए यहाँ पे ऑर्गन के बारे में पढ़ना है, क्या है ऑर्गन, ऑर्गन जो पार्ट है, तो ये सब सेल और टिश्यू से बना हुआ है। तो देखिए ऑर्गन लीवर के बारे में पढ़ना है, स्टोमच के बारे में, पेनक्रियाज के बारे में और लंग्स के बारे में। ये सब जो है से किसमें पढ़ना है, तो एनाटॉमी में पढ़ना है। किसमें पढ़ना है? एनाटॉमी में। और देखिए सिक्स में भी है एक एग्जाम्पल, ये जो ऑर्गन है, तो ऑर्गन कौन सा है, पिछले वीडियो में बता बता चुके हैं कि ऑर्गन है क्या। तो ऑर्गन देखिए यही चीज़ है, और ये ऑर्गन किससे बना है, सेल और टिश्यू से सब मिलके बना है एक ऑर्गन, ओके। और देखिए फिर नेक्स्ट में क्या है आपको, फिजियोलॉजी। फिजियोलॉजी है क्या, तो फिजियोलॉजी जो है से एक तरह से इसमें भी साइंस के में पढ़ा जाता है, लेकिन जीवन का विज्ञान है जो शरीर के समान कार्यों से संबंधित, जैसे समान अंगों से संबंधित इसमें पढ़ना है, ठीक है। तो देखिए physiology is science of life. Physiology जो है से साइंस है से जीवन का क्या है, जीवन का विज्ञान है जो शरीर के समान कार्यों से संबंधित यह बताता है कि शरीर में विभिन्न प्रणालियों एवं इकाई के रूप में समान रूप से एक साथ कैसे कार्य करती है। सारा सिस्टम जो है एक साथ है कैसे काम करती है, सारा ऑर्गन मिलकर क्या बनाता है, एक ऑर्गन सिस्टम बनाती है। तो ऑर्गन के बारे में पढ़ना है, इसमें क्या पढ़ना, ऑर्गन सिस्टम या ऑर्गन सिस्टम जो है से किस तरह से काम करता है। जैसे डाइजेस्टिव सिस्टम हो गया, स्केलेटन सिस्टम, ये क्या है ऑर्गन। और ये सारा ऑर्गन मिल के अपना सिस्टम कैसे वर्क करता है वो फिजियोलॉजी में पढ़ना है, ठीक है। देखिए ये सेंट्रल nervous system है, यानी सारा मस, मतलब सिस्टम मिल के एक सिस्टम बन गया है, है ना। तो देखिए सारा एग्जाम्पल है यहाँ पे, क्या है सर्कुलेटरी सिस्टम है, मतलब कैसे ब्लड फ्लो होता है उसके में। फिर यहाँ पे देखिए डाइजेस्टिव सिस्टम सब कैसे खाना वगैरह ये सब पचता है उसके बारे में फिजियोलॉजी में पढ़ना। एंडोक्राइन सिस्टम है, कैसे हार्मोन वगैरह ये सब सिक्रेट होता है वो सब इसमें पढ़ना है। Thank you.